जब आप पढ़ांगे कताब पुल्या पेंडगरां मेहंदर पाल सिंग तालीवार दिये लिखी होई कताब है रोजी ने कार विच्चों ही डेश्टल कुंडी दा पटन दबागे गराई दी डूर खोली ते सदा वांग कार गराज विच खड़ी करके टीवी रूम बलत रुपई उसनों पता सी उस दा पती गैरी हर रोज वांग बच्ची नो स्कूल शड़न से बंदी सबाल पुच्छे का ट्रैफिक ता नहीं सी बार सर दीक नहीं कै लेट ता नहीं होई वगेरा हो सकदा वो किसे नहीं टेली फोन ते गल कर रहा होई वो टीवी रूम दा दरवाज जा मसा लंगी ही सी कि उस दी चीक निकल गए गैरी दे सिर विच्चों लहू आग रहा सी वो बेहोच सी एक वारता रोजी दा दिल फेल होन वारा हो गया उसनों लगा जम्यों बेहोच हो रही होगे पर उपज के गैरी कुल गई उस दियां कला नो थप थपाँ दी रून दियां काम दी वाज वेच कैन लगी गैरी डारलिंग की होया तो कुछ बोल गैरी एक दम उसनों ख्याल आया ते उसने ट्रिपल नाइन नंबर डायल कर देता होनों गैरी नो बचाउन ली पूरी चितनता नार सोच रही सी एम्बूलेंस ते पुलिस नो फोन करके उगराई दी डोर खोलके सडक जा गई सरदी दी शुरुआत सी खांदे सुके पत्तेया नो मिद देया लंग दी नो सर दी दा पोरा ख्याल नहीं सी आया उसने जैकट भी नहीं सी पाई पैरी चपला पाई हों या सन पामे मी नहीं सी पैरेया पर बदलाने सूरज नो चमकन दी मनाही कीती होई सी एस सड़कते करांदे डोर नंबरा दी था नाम होण करके करलबण विच दिक्कत आउन दा उसनो पता सी एम्बूलेंस दा समा बचाउन लई उस सड़कते चल गई जादे ही उसने सड़कते एक पास्यों एम्बूलेंस दूजे पास्यों पोलिस दियां गड़ियां आउंदियां वेखियां ताउं फूट पास्यों खड़ी हाथ उच्चे करके हलाउन लग भई एम्बूलेंस दे स्टाफ अगे नो गराई दी खुली डोर रही उनना दे अग्गे अग्गे दाड़ देयां टीवी रूम बे चली गई अईने नो पड़स भी आगे सी पुलिस कांस्टेबल रोजी दे मोड़ियां उत्तों दी नर्मी अते सतकार नढ़ाथ रहके उसनो किचन वेच लाए गया मुआफ करना मैडम एंबुलेंस स्टाफ नो अपना काम करन देओ पीड़त व्यक्ति दी मदद करनो पैल देना ही सड़ा फर्ज है केंदेया उसने पाणी दा कलास पारके रोजी नो फडाया रोजी ने डरियां अखाना आड़ा आफसर वाल वेख देया पाणी फड लिया ते को टक पीवी लिया अरुजी नो पुलिस अफसर शानत करन दी कोशिश कर रहा सी दूजी अफसर करदे बार जानवाले द्रवाजी अते खिड़कियां चेक कर रहे सन करदे बार पुलस दे लाए रीबन करदे अंदर किसे दे आउन दी मनाही नो दरसा रहे सन कारदे सारे तरवाजे अते खिड़कियां बांधान किसे किसम दी पान तोड़ा कोई निशान नजर नहीं आया सारे कामरें दी पड़ताल कीती गई ते हमलावर का रवेच नहीं है एक अफसर ने आके रपोर्ट देती लाफट चेक किता नहीं कह के अफसर फिर पौड़ियां चड़ गया उन्ना ने लाफट चेक किता उते वी उन्ना नू हमलावर ता की मिलना सी कोई होर भी फौरी सुराग ना मिलिया अफसर ने आके फिर रिपोर्ट दे दिती सब नो हरानी सी हमलावर कर वेचे दाखल के में होया हुन तक अमबुलेंस स्टाफ ने गेरी नो मुडली सहाइता दे के उस दा साच आलू रखन दी कोशिश कीती सी उस ते आकसीजन लगा के स्ट्रेचर ते पाके उसनो हसबतार लेके जा रहे सन पुलिस कांस्टेबल नो उनना ने गेरी दी अदमोई हाल तबारे दास दिता सी रोजी अमबुलेंस वेच गेरी दे नार जान ली बैठ खी अते पुलिस अपना काम कर रहे सी एमबुलेंस वेचो ही रोजी ने अपने प्रा निकन फोन करके दुरकटना दी जान करी रहती तां ओवी बिना देरी रोजी दे करवाल ला गया पुलिस ने उसनों अंदर आउन देता हुन तक पुलिस दे कैमरा मैन उंगला दे निशान लैन वाले अते बाकी लड़ींदा स्टाफ आ रहे सी अते कोज आ चुका सी सब अपना अपना काम कर रहे सन जाँच टीम अगे सब तो वड़ा सबाल हमला वर्दा करवेच पहुंचन दा सी रोजी अनसार ओ गराज दी डोर बंद करके गई सी उसने आके गराज दी डोर खोली सी सब दरवाजे बंदसान कोई कुंडा जिंदा तोड़न दी कोशिश नहीं सिकिती गई खिड़कियां भी बंदसान कोई होरा पुलस नो लब नहीं सी रहा डक्टरां ने गैरी नो बचाउन लई अपनी वाल आई उसनो इंटेंसिव केर यूनिट वेच ले जाया गया डक्टरां दी टीम अपनी दोड़ पज कर रही सी गैरी दी खोपडी बुरी तरा जखनी सी किसे पारी चेई दा तकड़ावार उस दे सिरते होया सी कीचरां होई खोपडी ना डक्टर उस दे दमाग नो होई हानी दा पता लगाउन दा यतन कर रहे सन बहुत सारा खून वे जान करके उनना ने उसनो खून लगा के जीवन देन दी कोशिश कीती सी कुछ कांटें आनिया कोशिशां बाद भी मेनत पल ले ना पई गैरी नो हार्ट अटेक ने जीवन तो दूर कर दता सी डाइटरां ने ड्यूटी ते पुलिस आफसर नो खबर देन बाद ही रोजी नो दसे आ रोजी एक वार फेर तो सिसकन लगी अते पुलिस आफसर उसनो होसला देन दा यतन कर दा रहा स्कॉट ट्रेडिंग अस्टेट विच्चों दी लंग रहा सी अते ओ दकाना दी परेड वेच स्थित कॉस्टा कॉफी दी दकान तेया बैठा अपना कंप्यूटर उसने टेबल ते रख लेया अते कैपेचीनों दे कापदा अडर कर देता ओ एक केस ते काम कर रहा सी अज उसने केस दी कुथी सुल जा लई सी ओ अपरादी नड़ हुई गलबा देदार ते रपोर्ट त्यार करन लई कॉस्टा कॉफी वेचाया सी उसने सडक वाले पास से अपनी सीट मार लई ते शीशे वेच्चों दी बार वेख्या लिवरपूल रोड ते पुरानी बेल्डिंग टाई जा रही सी किसे वेले ऐचे चाकलेट वाल्ड ना दी सुवीट ता बनाउन वाली फैक्टरी सी असल वेचे सारी ट्रेडिंग अस्टेट ही फैक्टरीया नाड पर ही हन दी सी उन फैक्टरीया ता चीन वार गे देशां वे चलिया गईया यूर्प वेचे ता फैक्टरीया दी था गदाम बढ़ रहे हन जान दाफतर ते के ते कर्बन अन दी आग्या मिल जान दी यूर्प दे कामेया दा बहुता कमा वेचे सदियां पराणा होनर बे माईने हो गया सी कुडी ने उसनू कैपेची नू ले आदती ते उस दा ते आन एक वार फेर मुड के अपने लेपटाप वाल हो गया अपने बनाए नोटस उसने मेजते रखे ते काम करना शुरू कर देता कांटाक काम करके उसने रिपोर्ट नू फाइनल कर लिया ते एक वार पढ़न लगा उसनू तसली होई कर जाके ता वो बच्चेया विची ही उड़जे जान दा ते उसनू रहिंदा काम रात नू करना पहिंदा कदे कदे ता सवेरे जल्दी उठना पहिंदा अते देने उस दा स्रीर ठक्क्या या रहिंदा काम करके उसने एक वार फिर टैटेरी फेक्टरी वाल वेखिया ते कलपना कर लगा के इस थां ते शायद नमें दाफ्टर बढ़न गे अचानक उस दे फोन ते मैसीज जाया जिननी जल्दी संबभ है दाफ्टर पहुंचो कलाइव कलाइव उस दे डिपार्टमेंट दा है एक कोई पहली बार नहीं सी के उसने कम खात्म करके कर जान दी त्यारी कीती होई दाफ्टर विच्छं फोन आ गया होई उसनों पता सी कोई खास काम होएगा और होकम द आद तेहन नमें रखन वाल तेहन नहीं दे रही अज ही सवेरे एक कतल हो गया है अते केस गुंजल दार लागदा है कातल दे कर अंदर दखल होणदा कोई सुराग नहीं मिलिया इसलिए मैं एक केस तैन्नू देना जोना हां तूं अपनी चौन दी टीम बना लै आले एडरस एक गल होर और नमा मुड़ा है ना तूंनी उस तो मी मदल लवे ना चंगा है तूंनी मेरा ख्याल है अपन गंबीर मसले ते गल कर रहे हैं एहाद से ठट्टे बाराता समा नहीं है तूंनी असल विच नमा ही आया है और मसां साड़े पंच फुट हलका सरीर जिमें हफते व एकाटी कर दा सारा दिन अपने लैप्टाफ दी स्क्रीन ते नीज लाई रख दा होन तक स्कॉट ने कदे उसनू बोल दे नहीं सी सुने नई स्कॉट मैं गंबीर हां ते सोच के ही कह रहे हां केंदे हैं है उसने तूंनी नो फोन कमा दे ता ते अपने कमरे वे चाउन ली क तोनी निके निके कदम पुटदा बिना किसे पासे वेखे सिद्धा कलाईव दी कुर्शी कोड़ा खड़ा हुया उसने अपनी जबान बिच्चों अजे कोई भी शब्द नहीं से उचा रहा तोनी एहन डेटेक्टिव इंस्पेक्टर स्कॉट बहुत हुनहार ते तजार्बे स्कॉट टोनी आईटी दे मामले वेच बहुत जहीन है एक किसे भी किसम दी जानकारी लैनी होए ना टोनी बहुत जालदी ते सही जानकारी लब के दे सकदाए स्कॉट ने कुरसी उतो अठके टोनी ना रहाथ मलाया टोनी तैनु मिलके बहुत खुशी हुई उसने रासमी जे मुसकराहट देती तोनी ने टलाया हाथ मलाया ते बेना कुछ कहे चलेया गया वैसे ए जदो मैं कुछ पुच्छान जवाब दे दोएगा एनू तूं कदे बोल देनू सुनेया ओ दो में हसे फिकर ना कर बहुत जिम्मेवार बंदा है बंदा स्कॉट शिरारती जे मुस जड़क ते पाले ए एरिया ता उस दा देखिया पालेया सी कर वी आमनाळों वड़े सन ते सड़क वी जोड़ी सी कर देगे कार खडी करके उसने बाहर निकलके सड़क दे दुने पासनी वेखिया एक कोग मी नजर सबन्दत करवल मारी एक करमचारी खिड की ते उंगला द करन लई खड़ा सी उस कौट नो जान दा सी उसने हेलो कही मोटी जही जानकारी लेके ओ करदे पिछे वल चला गया करदे पिछे एक वड़ा बगीचा सी बगीचे दे अखीर ते उच्चे रुख लहला हा रहे सन रुखा दे पिछे उसनो कुझ नहीं सी दिस रहा और रुखा कोड चला गया रुखा दे पिछे शेक फोट उच्ची कांद बनी होई सी ओकांद कोड पई एक पुरानी जाई बाल्टी नो मुद्धी करके उस ते खड़ गया कांद दे दुझे पास से एक शोटा जा फार्म सी उसने निर्खनाल वेख्या तो महसूस कीता कातल ले इस पा पासे aalरी वार्ड डुटी होई सी, दूमा करांदे विचकारली वार्ड भी एक थान तो उखड़ी होई सी, ओराम नाड ही उत्तों दी लागया तियान नाड़ वेख्या वोफार्म वेख्या तियां फार्म वेख्या मिच्यों उसने खबे पासे विक्या उधर कारबडे है सज्जेपा से दूर तक फारम देस रहा सी और करांवाल तरपया अग्गे साड़क सी उसने दो में पासी वेखिया पर कोज भी खास ना देसे और वापस करबा ला गया एक वर फिर उसने करदे बार लगिया पत्थर दिया से लेखिया नो ते आननल को किया पर उसनो कोई मड़ा मुटा ना नशान ना मिलया पुलिस अफसर उसने नाड ही चल रहा सी ते उसे सवाल लाने जवाब दे रहा सी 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 टीवी चेक कीता सी सी टीवी चल दा पर चेप गायब है सो रिकार्डिंग मिल नहीं रही सकॉट नो हुनता का पता लाग गया सी क्यों किसे अससन अपरादी नो लब रहा सी कतल बहुत पलाइनिंग ते सोची समझी शाजश अदीन कीता गया सी अपरादी ने कोई भी सबूत नहीं सी शड़या लाग दा समने करवाड़यां तों सी सी टीवी दी चेप लाई हाँ समने करदे नाड़ दे करांतों भी चेप लाइके लबार्टरी नो पेज़ देती है उ मितरक दी पतनी नो इंटरव्यू करना चौंदा सी पर अजे ओ बहुत सदमे विच सी ते एक अदर दिन ठेर के ही गल करना योग हो सकेगी सकॉट नो परवार ते उस दे दोस्ता तो बहुत डूंगी जानकरी लेनी पेजी एक गैरी की कम करदा सी कोई जानकरी ममूली जाई जानकरी है एक कमपनी चे फ्यूचर लाइफ एतने डिरेक्टरा में चो एक सी हेड आफिस किते अगमपनी दा लांग लेन ते गैरी दा लैपटाउप ते फोन मिले आ नहीं लागदा कातल नाल ले गया स्कॉट हरनी नल खड़ा वेखता ही रह गया उसनों यकीन नहीं सी आ रहा हुन उस सोच रहा सी के गैरी दे लैपटाउप विच संबब है कोई एहो जाई जानकरी हुए जो किसे लिए बहुत महत्तपूर्ण हुए कतल दी कुथी सोड़ जन दी था और जड़ी जा रही सी मेरबानी केंदे यां स्कॉट ने अपनी नोटबुक बंद कीती एक वर फेर करनो ते आनल नहा रहा ते अपनी कार बेचा बैठा उसने अपने टेली फोन ते गूगल रही फ्यूचर लाइफ दे डिरेक्टरान दी जान करी लब लई कांपनी दे हेड आफिस दा एडरेस वी सी ते कस्तमर केर दा फोन नमबर भी पहलना उसने टेली फोन जहां ईमेल करके मिलन दा समानियत करन बारे सोचेया फिर उसने आप ही कंपनी दाफ्तर जान बारे सोचेया आप जाके शायद उसनों कोई होर जान करी भी मिल जान दी वैसे भी लॉंग लें ते वो बहुता दूर नहीं सी कोज मेंटा दी गल सी दाफ्तर कोई बहुती अमेरी ठाट वाट बाड़ा नहीं सी शोटी बिल्डिंग सी ते दरवाजे दे कांटी लगी हुई सी उसने बेल की ती स्पीक करते आवा जाई मैं तो हड़ी की मदद कर सकती है मैं डिटेक्टिव सकॉट किसे जरूरी कामले गल करनी चौन दा हाँ दरवाजा खुल गया ते स्कॉट रिसेप्शन डेक्स ते चला गया उसने अपना सनाक्ची काड कड के कुडी नो दखाया मैं डिरेक्टर नो मिलना चौन दा हाँ जरूरी एस वेले तां ओई थे नहीं हान कल दी मीटिंग संबब हो सकती है ठीक है कल गयारा मजे डिरेक्टर जो जरूर्ज किस नाड बना माँ दो माँ नाड ही मैं गयारा मजे पहुंच जा माँगा ते तानवाद कर जाके स्कॉट ने अपना लैप्टाप खो ले आ ते दो माँ डिरेक्टर आँ बादे जानकारी लेन लगा और मीटिंग तो पहला जो संभव सी जान लाना चांदा सी दो माँ दी तनखा कारा उनना दे पशोकड़ बारे उसने गूगल रही काफी जानकारी ले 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 सी नाड ही उसने पिछले साल दे फ्यूचर लिविंग कांपनी दे कंपनी हाउस दी वेबसाइडस तों अकाउंट्स दा सार अंच प्रापत कर ले सी कंपनी दी आर्थिक हाल तो बहुत चंगी सी पर डिरेक्टरां दी तनखा उस अंसार बहुत काट सी उनना दा रेंड सेन भी कोई बहुता शाही नहीं सी लगदा अज काल डिरेक्टर मुटी तनखा लेंदे हून करके उसनो ए अचंबा होना कुदरती सी उस सोच दा अपने राप एगया हून तक वार वार कतल दा मकसद समझन दा यतन कर रहा सी कर विच्चों कोई चीज चोरी नहीं सी हुई मुड़ मुड़ कतल दा कारण लेपटाउप ते केंदरत हो जान दा कोई तोड़ पान नहीं सी कीती गई किसे किसम दा सुनेहां भी नहीं सी चड़ दा गया एक कतल बहुत ही गौपत निशाने नो मुख राके कीता गया लागदा सी सोचां सोच दा ओ फ्यूचर लिविंग दे दाफ्तर दी बेल अब जान लगया काल वांग ही उसनो अपना नादा सना पया दाफ्तर चाट खोल गया रसेप्शन ते खड़ी कोड़ी ने उस दा मुसकरा के स्वागद कीता आओ तो हड़ी उड़ी खो रही है और निके निके कदम पूट दी मरक नाड अगे तुर पई सकाट हर चीज वाल गाउन वाल वेखदा उस दे पिछे पिछे तुर रहा सी कोड़ी ने एक कमरे दा द्रवाजा खड़काया ते खोल के सकाट नू अंदर लंगन देता हेलो इंस्पेक्टर केंदेना ते उड़ास जी मुस्कराहट नाड दोमा डिरेक्टरा ने अपनी जान पशान कराई ते हाथ नाड उसनू कुरसी ते बैठन दा अशारा कीता मैनू गैरी दे कतल दा बहुत अफसोस है सकाट ने उनना दोमावल वेख देया रस्मी जाई गाल शुरू कीती जिंदगी वेचे पहली वारी इना वड़ा सादमा सेना पहरे है जो दी अवाज वेचे जिन्नी अदासी सी उननी उस दे चेरे ते भी सी जोर्ज भी उस तो काट अदास नहीं सी सकाट दी पार्क को आख ने अंदाज़ा लगाया क्यों दिलों इंज महसूस कर रहे सन जोर्ज ने काफी तेन कपा में चपाई ते कापों ना दे अगे रख देता है दस सो असीं तो हड़ी की मदद कर सकते हैं जोर्ज ने सवाल गीता मैं गैरी बारे जानना जाँ दा हां गैरी कदों तो ड्रेक्टर दे आओ दे ते सी गैरी साड़े दोमा नाणों सीनियर सी और चार साल तो ओ दे ते सी पर साड़े नाणों के तेवाद में ती सी उस दे आओ दे ते हुन दे हां कामपनी ने काफी तरक्की की ती, जोरुज ने दस्या कामपनी दे डिरेक्टर के में चुने जाने हैं, साढ़ी एक एक एग्जीकीटिव कमेटी है, उन्ना दा पिछले सालाना काम वेख्या जानदा है, योग व्यक्ती नू उन्ना विच्छों चौन लेया जानदा है, कदी- जो बोल है कदल बहुत लंबी चोड़ी स्कीम नाल किता गया मेरे ख्याल वेच गल्टी दीसमावना ना म्राबर है। सकॉट ने वी एही सोचा सी पर विचार नो रतगर ना प्या सी होटा कोई कारन नज़र नहीं होधा जार यह नए सेर मारता क्या कि उसदे किसे सियासी जांग कट्ड़ता आर्मे के गरॉपनार सबढ़ संद जहां किसे गरॉप दी सक्त वरोगता करदा होगे विचार तो हम द जिन्दगी के में सी बहुत वदिया उन्हाने प्यार व्या कराया सी ओ एक दुज्जे ते जान शड़क दे सन मैंनू ताहुन रोजी दा फिकर है गैरी बिनाओ किमें रहेगी गैरी दा लैप्टॉप ते फोन लगता कातल नान ले गया तो हड़े खेल वेच गैरी कोड एक कह दर्शी है एक्जेकेटिव कमेटी दी मीटिंग वेच भी सब बचा रहा जानदा है गैरी कोड होर केड़ी जानकरी हो सकती है जोर अपने आपनों सवाल पोच रहा थी स्कॉट ने इस वक्त होर सवाल करना ठीक ना समझा उन्हान दोमा डिरेक्टरां तो कोई खास जानकरी नहीं सी मिली ना ही उसनू कोछ शक्की लगया अपना काड़ों नानू दनदेयां उसने कोई वी नमीं सूचना मेल ना थे उसनू टैलीफोन करन दी ताकीद की ती उसनू लगया जमेह आनेरी सरंग वेच अजे के दरे मारी मुटी वे चाननटी लिक दिसनी ताकि चाननधा कर दे बार एक वर फिर तो कातल दे संब भी प्लैन बारे सोतिन लग गया उसने अंदर जान दे रास्ते आनू बार तो फिर बचा रहा पर एस वार उस दे नतीजे पहला वाले ही सन उसने दरवाज़े दी कांटी खड़काई ता एक पकी उमर दे आदमी ने दरवाज़ा खोल हाँ आओ कै के आदमी उसनों गैरी दे लाउंज वे चला गया ते उसनों बैठन ले किया कुछ मेंटा बाद रोजी आगई उसने उठके उसनाल हत्त मलाया ते गैरी दी मौदा अफसोस जाहर कीता मौफ करना मैं तहनों किस नाम नाल संबोदन करा रोजी ही ठीक है मेहर बा हुए सकॉर्ट ने कई सवाल दाग देते मैं वार वार सोचया है मैंनों अजहा कुछ भी याद नहीं आ रहा गैरी दे जान जिनना ही दुख मेंनों एस गालदा भी है कि आखर उसनों किसे ने क्यों कतल कीता है रोजी दी गमगीन अवाज मसा ही सुन रही सी सकॉर्ट नों जाहे ही जवाब दी मीच सी जात तो सी उस देन कारा है तांकी तो सी कोई कार नेड़ तड़े पार्क कीती देखी यहा कोई पैदल जान दा आदमी नहीं वैसे वी नौक वजे बाद साधी रोड़ते कोई खास कारा नहीं हो दिया जान दिया रोजी मैं तो हाड़ देनार सब्सक्राइब जानकारी होए चंगा है मैं समय रहा है जदों वी तुसी हो मैं आजा मगा मेरे ख्याल वेच मेरे नाणों वड़ किते वड़ मेरे फादर इनलानों जानकारी हुएगी ओ इत्ते ही है कहो ता उनों पे जान हाँ जरूर कोई मिंटा बाद 25 साल दा बज़र मेरा नाम है पैवस होता ते मैं गेरी दा पिता हैं कहा के उचेर ते बैठ गया दरसल मैं गेरी दे पशुक्र बारे जानना चौन दा सी जो तो हाट डेकोर समा है था पैव नीमी पाई कुछ सोचता रहा सकॉट उसनों देखता रहा कुछ मिन्टा बाद बजर्ग उठे या ते मैं आया दो मिन्ट च कहके चलिया गया यद वापस आया ते उस दे हाथ पीच पानी या गलाज सी मैं विस्तार ना सब दस देना जो मैंनू पता है निकी निकी गलवी जे कुछ होर पुछना होया ते मैंनू पुछ लेना मैं नाड़ दी रोडते रहना गल मैं आव दे प्यो तो शुरू करना बजर्ग ने क्या कहानी शुरू कर ली सी जिस दी सकाट नो लोड नहीं सी ओस दा डेलवी नहीं सी तोड़ना चांदा पर दुझे पास से शायद कुछ वडमली जान करी पर पूर गलावी हो सकती हैं संद और सबरना रिकौर्ड कर दा रहा उसनो पता सी फाइनल स्टेटमेंट बना ले उसनो बहुत मेंट करनी पहनी सी गल खतम होई तमहीर बनी केंदेया उठ खलोया कारविच बैठ देया उसने टूनी नो फोड मलाया कुछ कांटियां वज्जन बाद ही उसने फोन दा जवाब देता टूनी पला पता कर कतल सबंदी हो रही ही नक्वैरी वाड़े सीसी टीवी कैमर यां दी रिपोर्ट आ गई है यह नहीं तब पता करो की हो रहे है ठीक कहके टूनी ने फोन काट देता स्कॉर्ट ने अपने फोन कुरिया थे गड़ी तोर ली एक बार फिर उस दी नज़र सीड ते पर रिकार्डिंग ते पर स्कॉर्ट कार पहुंच गया रिकार्डिंग कि उसने अपने टेबल ते राख देती वह अपनी पत नहीं ते बच्चे यहां कोड चले गया बच्चे पीजा खान दी बार जाना चाहूं देया मैगी ने बैठेया अपना मू रता को पर चुक देया किया ते स्कॉर्ट ने उस दे मत्थे चुमन दे देता चलो ठीक है कि चलना है डैड हाई स्टीट ते चल देया है जित्थे ठीक लगया खाल मांगे वड़े मुंडे ने जवाब देता ठीक है मैं मुहाद तो कि आया क्या कि वह अपने कमरे वाल चला गया खाना खान देया उप आमें बच्चे आ ते मैगी नड़ हस रहा सी ते गल्ना कर रहा सी पर उस दे दमाग वेच गयरी दा कंप्यूटर को मरे आ सी उसनों यकीन सी कातल जरूर लैप्टाप लई आया होना उसने होर किसे चीज नों हाथ नहीं सी लाया गयरी दिया मेंगिया कडिया करे पाईया संद कोज गयने विशन पर उसने कोज नहीं सी चक्या ओ गयरी नों अपनी सोज तो दूर रखन दी कोशेश कर रहा सी पर अपने प्रवार ना पूरी तन देहीं ना मस्ती करन दा जतन कर रहा सी पूरी सफलता उस दे हाथ नहीं सी लग रही ग्यारां का वजे उकरे आ गए ते सौंगे सवेरे चार वजे स्कॉट दी आख खल गई और कोई दे करन लई रिकॉर्डिंग सुननी शुरू कर देती पैवस होते ने पहला ही क्या सी उसने अपने डैड नाजर संग तो गल्ला बतना पुछ के जान करी लई सी अते को जुस दा अपना तजर्बा शुरू है स्कॉर्ट ने सुनना शुरू की था नाजर संग कई दन अपनी पत मैं तेनू अडीक दासी परसों चौहदा तुम आया ना ते मैं हार के आया तेरा पासपोर्ट बड़ी मुश्कल ना लकड़ाया है तुम होन देर ना कर एक आर मौका खुझे हाथ नहीं हो दा नाजर ने सुईवल विख्या जथे प्रीतो रूटी टुक दे आर लगी हुई पहला मैं थोड़े ले लसी लेके उना बाकी गल फेर कर दे आ कहे ना जरसेंगर सोईवल जला गया ते पित्तल दा गलास लसी दा पर वाके ले आया लो लसी पियो मिस्या यूर्टी भी त्यार हुँंदी ना जरसे हा रुटी ता मैं खाके है तू दास तेरी सीट कदों दी बोकरां तू कदो मेरे कोड़ाएंगा नाजर सेंग नू पता सी यांट टेड़े टांगनार पैसे मांग रहा सी पैसे ता उसने शातो पुछे होई सन वड़ी गलता प्रीतो नड़ गल करन दी सी मैं थोड़े कोड़े परसू आंग हर हलाच नाजर सेंग ने एक वार फिर और सोईवल नजर मारी परीतो अपने ते आन काम लगी होई सी उसदा सालक दा मुड़ा पावन अज सुता प्या सी ते तैन सालां दी कोड़ी अपनी मांग नू ते आन नाड़ वेख रही सी एजेंट ने लसी पीती मुच्छा ते हाथ फिर के साफ कारदया उठ खड़ा होया क्छा नजर से न मिल दें फिर पार्सोंनू केके उसने हत्तमर आया ते चला गया रूटी खाके नजर से पेंड वेचे नू चलाया गया ते शावननू पिछान लिका के आया, खेट सीรी कम कर रही सी नजर भी उधह, उसने देल पारके दूर तक खेता नूए वेख या, खे मेरो खेत तो कच्चे राधी उड़ दी तो उडवेच पेंडवाल नूंत उर्पया